अलो फैन्स आप देख रहे हैं माई यूटूब चैनल एक च्टाड़ी पर चुकिए हैं इससे पहले में पॉर्ट 3 की प्रस्ट वीडियो अप्लोड कर चुक्ए हूँ पस्तव बल आप उस वीडियो गोडेगे दें सेकेंड वीडियो गोडेगे इससे पहले वाली वीडियो में मैंने पढ़ाया था राजनीती के दिश्टिकों और आज हम पढ़ेंगे उदायवाद के पिर्मुक लक्षा उदायवादी राजनीती के पिर्मुक लक्षा इस परकार है सत्ता के लिए खुलकर प्रियोगिता उदारवादी विचारों को का मानना है कि परिवार, शिक्षा, संसाय, जन संपर्क यानि पिरचार के साधन और राजनितिक दल्ये सभी मतदान के अचन को प्रभाबित करते हैं सत्ता की खुलकर प्रियोगिता का उदारवादी में वचारकों का मानना है कि परिवार के शिक्षा संताय, जन संपर्क यानि पिचार के साधन और राजनिती दल ये सभी मतदान के आचा को प्रभावित करते हैं जरूरी ये है कि वे सब सतंतर वातवर में फूले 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 जरूरी ये है कि वे सब सतंतर वातवर के लिए फूले फूले शिक्षा पिणाली में उदारवाद का पुट हो या नहीं कि सभी को इस किसी पिरकार विचाधारा के रंगने का प्रियास किया जाए यानि हालकी उदारवाद में भी होता ही यही है इसी पिरकार जन संपर के साधनों को सरकार के वयापक नियंतर में मुक्त रखा जाए राजनीतिक दलों का गठन पर पितिबन नहीं होना चाहिए और साथ ही दलों को अपने कहने की छोट दे जाए यदि वे सभी संस्थाएं, सभी वयवस्थाएं विद्वान नहीं हो तो मतदान या चुनाफ केवल दिखावा बन कर रह जाएगा चुनाफ पिरकरिया का शुक्षम विश्लेशन हालकी यही दर्शाता है जन संपर का पिचास सादन और राजनेती दल ये सभी मतदान आच्छाओं को प्रभावित करते हैं और जरूरी ये है कि वे सौतंत्र वातवर्ण में फूले फूले जरूरी क्या है वे सौतंत्र वातवर्ण में फूले फूले शिक्षा प्राणी में उदारता का पुट ये नहीं है कि किसी खास विचादारा के रंगने का प्रियास किया जाए हाला कि उदारबाद में यही होता है इसी पिरकाजन संपर के साधनों को सरकार को वयापक नेंदम मुक्त रखा जाए तो मतदान या चुनाब के वल दिखावा बनकर नहीं रह जाएगा वलकि चुनाब पिरक्रिया का शुक्षम विलके रेशा हालकि यही दर्शाता है हालकि नहीतरिव की अवधाणा पर उधारवादी विचारक अवश्य बद देते हैं परन्तो उनका कहना यह है कि उधारवाद लोकतनती ववस्ता में विविन व्यक्ति और दल सकता प्राप्ति के लिए खुली प्रियोगिता कर सकते हैं कर सकते हैं और विविन व्यक्ति दल सत्त प्राप्ति के लिए खुली प्रियोगिता कर सकते हैं हाला कि इसमें अंत्रहीन पुर्वग्रों को भी उदारवा सुईकार करता है इसके अतिरित राजनेती सत्ता में सत्ता से संबंदित जो पद हैं उनके लिए चुनाव या नियुक्तियां छिपाप दुराप के साथ नहीं वलकी खुले रूप में होती हैं परंतु यहां ये भी संक्णिये तदा संकूचित इसके अतिरिक राजनीति सत्ता से संबंधित पद हैं उनके जुनाव या न्यूक्तियां छिपाब दुराब के साथ नहीं वलकी खुले रूप में होती हैं परन्तु यहां यह भी संक्रिये तथा संकूची थातों में सीमित रहती हैं नेक्ट पॉइंट इस राजनीतिक निडे उदारवादी सरकारें मुक्यता व्यक्तिगा स्वतंतरम में आस्ता रखती हैं राजनीतिक निडे उदारवादी सरकारें मुक्यता व्यक्तिगा स्वतंतरम में आस्ता रखती हैं अखबार, रेडियो, टेलिविजन जो सरकार के एक अधिकार में मुक्त रहते हैं हालकि पृतियक उदारवादी में ये सच्चाई नहीं है काफी सीमा तक राजनीतिक निडेों को प्रभावित करते हैं इसके अतिरिक्त ट्रेड यूनियन, धार्मिक समुदाय और अन्ने, संग या संस्थायें भी सरकार की अलोचना करने की स्वतंतर रखती हैं फलसवरूप सरकारी निडों को प्रभावित करने की स्वता भी रखती हैं फॉर्फर्फ सरपंड यूब्बी आधी कांडो ने जिन्हें अकबारों में ने भारत उजागर किया भारती राजनीती रंग मच को जगजोर कर रख दिया जिन्होंने अकबार में रोजगार किया और भारती राजनीती रंग मच को जगजोर कर रख दिया इससे संदे नहीं इसी तरह इंग्लेंड और अमरीका सरीखे उदारवादी देशों में प्रभावप गुट भी सरकारी नेडों को प्रभावित करने में एक महतरपूर भूमिगा निभाते हैं इंग्लेंड के पर्फियूम वह अमरीका के वाटर गेट कांडों ने इन देशों के राजनेतिक स्रंग मंच को जिस तरह प्रभावित किया है वे सर्व विधित हैं अता एव नेडों को लेने और उन्हें किरियवन्ती करने में नोकर शाही का भले ही एक महतरपूर हात रहता हो परंतु उदारवादी राजनीती के अंतरगत किसी भी गुट का राजनीती पर एक अधिकारी नियंतर कायम नहीं हो पाता नेक्स्ट पॉइंट इस निष्टा और विचारों का पर्षन निष्टा और विचारों का पर्षन क्या है वे उदारवारी लोगतंत्री देशों में कोई एक ऐसी स्पुष्ट विचारधारा नहीं होती जो जो संपूर राजनीती का संचालन कर सके फासिट या समगर वादी सरीखे सर्व अधिकारी शाशक भले ही वयापक जन समर्थन हासिल कर ले परंतु वयापक जन समर्थन प्राप्ति करने के लिए उन्हें एक खास तरीके की संकरिया तक सहरा लेना पड़ता है इन देशों में एक ही दल या एक ही विचारक राजनीती का संचालन करती हुई दिखती है दूसरी और उदारवादी लोकतंती देशों में एक से अधिक दलों के होने के होने से विचारकों वो निष्ठाओं का छेतर कहीं जादा अधिक वयापक होता है परन्तु वास्तिविक्ता सदेव यही होती है जो यह जरूरी नहीं है दूसरी और फैंस क्या है? एक और उदारवादी लोकतंती देशों में एक से अधिक दलों से होने के कारण होने से विचारों को वर निष्ठाओं का छेतर कहीं जादा अधिक वयापक होता है परन्तु वास्तिविक्ता सदेव यही होती है यह जरूरी नहीं है नेक्स पाइंट इस उदारवादी राजनीती का मुल्यकार अठारवी और उन्नीसवी सदी में उदारवाद में बहुत महतपूर भूमी का निवाई राजनीती के छेतर में उदारवाद की मुख्य उपलब दिया पिर्तिनीदी और लोक तंत्री की स्थापना स्वेतर शाशन का सिध्धान्त कब पिर्चार लोक सत्ता के सिध्धान्त की स्थापना तथा लोकमत पर विशेश बल दिया जाना समाजिक छेतर में उदारवादियों ने एक ऐसे समाज की स्थापना पर बल दिया है जिसमें जाती, रंग, धर्म, भाशावा, लिंक के अधार पर किसी को भी मनोवाचित अधिकारों से वांचित न किया जाए उदारवादियों ने ये भी कहा है कि प्रतियक राष्ट का स्वासन का अधिकार मिलना चाहिए दूसरे शब्दों में सिद्धान्त उन्होंने समझे वादी शोशन की निंदा की आर्थिक चेतरी में इन विद्वानों के विचारों के प्रायम से विरूप पूंजी वादी को काफी बढ़ावा मिला काफी बढ़ावा मिला हस्त शेप की नीती बड़े बड़े उद्योगों और कारखानों की इस्थापना का कारण बढ़ी पूरू वक्त उपलब्दियों को सुईकार करते हुए भी हम उदारवादी राजनीती की कुछ कमियों की उपेक्षा नहीं कर सकते उदारवादी राजनीती ववस्ताओं ने समाज्य वादी मूलो की इस्थापना की जिसके प्राणफल सबरूप एक विक्सित राजनीती ववस्ता अल्प विक्सित एवविकाशी शाषन ववस्ताओं और देशों का शोषण करती है भले ही इन संभित देशों की शाशन विवस्ताएं उदारवादी प्राकिती की क्यों नहूं पूंजी निवेश के नाम पर किस तरह शोशन होता है ये अब सर्वदादित सच्चाई है माक्स वादियों को कहना है कि उदारवादी देशों ने जनता का शाशन जैसे कोई चीज नहीं क्योंकि राजनीती पर धन को प्रभुत कायम हो गया बड़े बड़े उद्योगों के मालिक प्रचाश साधन पर नियंतर रखते हैं और वे राजनीतिक दलों पर चाय हुए हैं इसलिए उदारवादी लोकतंतर देशों की सरकारे ऐसे कानून बनाती है जो उद्योग पेतियों के हित में हो इसका कारण पूंजी वादी विस्ता के अंतरगत जन साधान की हितों की रक्षश संभव है ही नहीं कुछ वीद्वानों ने यहां तत कहा है कि उदारवादी लोकतंतिये देशों में विचारों को का सोतंता जैसी उद्धोग पतियों का ये पिरियतन रहता है कि जनता को अपने आर्थिक कश्टों से बेखबर रहे और उसमें बगावत की भावना पैदा की पैदा ही नहो आज बीस्वी सताबदी के उत्तरद राद में भी उदारवादी शाचन विवस्ताओं में बंधुआ मजदूर्म वा रंग भेद की नीती पाई जाती है जो किसी भी दिश्टी से उदारवाद के लिए शोबनी नहीं माना जा सकता इसी तरहा भुक मरीवा गरीबी जो उदारवादी विवस्ताओं में वयप्त है किसी भी तरहा मनो वांचित कहे नहीं कह जा सकते इन्हीं कमियों के कानण उदारवाद के भविश्य के सामने एक प्रिशन चिन लगा है जो निरत्तर बड़ा होता जा रहा है उदारवादी सरकारों का भविश्य इस बात पर निर्भर करता है कि वे किस सीमा तक नागरिकों का अराम वर विष्याम की सुविधाय प्रदान कर पाती है और साथिक की सीमा तक वे नागरिकों और स्वतनताओं की रक्षा कर पाती हैं उदरवादी राजनीती नागरिकों से आत्म सहयम की उपेक्षा रखती है इस टॉपिंग में फेंट्स क्या है? लोगसत्ता के सिध्धन की स्थापना तथा लोक्त पर विशलेशन बल दिया जाना चाहिए और उदरवादी ने एक ऐसे समाझ की स्थापना पर भी बल दिया है जिसमें जाती रंग बेत भाव के अधार पर किसी को मनोवाचित और अधिकारों से वांचित ना किया जाए समाजवादी सोशड की निंदा भी की है और आर्तीक छेत्र में इन वुद्वानों के विचारो को के प्राम सवरूप पुझी वादी को काफी बड़ावा भी मिला है गाँ बड़ावा भी मिला है और उधारवादी राजनीतिक व्यवस्थाओं में समाजवादी मुल्लों की इस्थापना की जिसके फलसवरूत एक विक्सित राजनीति व्यवस्था एब विकाशी शाषन व्यवस्थाओं और देशों को शोशर करती है जो शोशर करते हैं भले ही इन संबन्द देशों की शाषन व्यवस्था उदारवाती प्राकृति की हूँ की ही क्यों नहूं पूंजी निवेश के नाम पर किस तहां शोशड होता है यह अब एक सर्ववादित सक्चाई है और माक्सवादियों का क्या कहना है की वे उदारवादी देशों में जनता का शाषन जैसी कोई चीज नहीं क्योंकि राजनीती पर धन का प्रबुत कायम हो गया है चाहे बड़े-बड़े उद्योगों के मालिक पिर्चारों पर संसादनों का नियंतर रखते हों पर वे राजनीती दलों पर छाय हुए हैं क्या ह इसलिए उदारवादी लोगतंती देशों की सरकारें ऐसे ही कानून बनाती हैं जो उद्योग पतियों के हित में हो इस कारण पूंजी वादी वेस्ता के अंतरगत जन सधादर के हीतों की रक्षा संबभ नहीं कुछ विद्वानों ने यहां तक कहा है कि उदारवादी खबर रखें और उसमें बगावत की भाबना पैदा ही नहीं हो और आज बीसवी शताबदी के उत्तरद में उदारवादी ने शाषन की वेस्ताओं में बंद्वा मजदूर वर रंग बेत की नीती पाई है पाई जाती है जो किसी भी दिष्टी से उदारवाद के लिए शो प्रफ़ों में वयापत है किसी भी तहां मनुवान्चित नहीं कहे जा सकते इन्हीं इन्हीं उदारवादियों और सरकारों के भविष्ये इस बात पर निर्भर करता है कि वे किस सीमा तक नागरिकों का अराम वविश्राम की सुविधाय प्रिदान करती कर पाती हैं और राजनीती नागरिकों से आत्म सेम की अपेक्षा रखती है राजनीती के विशे में माक्सवादी दिश्टी को जैसे कि हमने उपर बतलाया है कि उदारवादियों के अनुसार समानने हीतों की पूर्ति का साधन और विवादों वा जगडों के ग्रस्त समाज में समाज से ल लाने का प्रियास करती है उदारवादियों के अनुसार समाज में परिवर्तन लाया जा सकता है इसके ठीक विपरित माक्सवादियों ने राज्ये को वर्ये सरचना और राजनीती के रूप में देखा है उनके अनुसार वे वर्ग जो आर्थिक शक्ति के संपन होता है राजनीती के माध्यम से समाज को संपूर आजनीती वर संस्किती धाजे पर छाया हुआ है ये केवल अपने हित की बात सोचता है और जनसदाना के हितों में हितों से उसकी कोई वास्ता नहीं होता कि सस्तांत किनांती के द्वारा राज सत्ता पर कबजन नहीं कर लेता राज सत्ता को हत्याए बिना उसका उधार उधार नहीं होगा ये एक ठोस एफ शशक्त सच्चा है जैसा कि हमने उपर बतला है कि उधार वादियों के अनुसा समान नहीं तो कि पुर्दी का एक साधन है इसके ठीक विपरिक माक्स वादियों माक्स वादियों ने राज्य को वर्गी सरचना और राजनीती को संगज के रूप में देखा है और उनके अनुसावे वर्ग जो आथिक सक्ति से संपन होता है राजनीती के माध्यम से समाज के संपू राजनीती वा संस्कित धाचे पर छाया हुआ है क्या है फ्रेंस वो राजनेतिव संस्किति के ढाचे पर छाया हुआ है कालमाक्स के एगलिंस और लेलिन राज्ये को इसपश्टनस्ता और वर्गे संगर्शों के उपज़ और वर्गे बेदों को बढ़ावा देने का साधन माना है और एंगलिस ने ये भी लिखा है कि राज्ये उस यंत्र अत्वा मशीन का नाम है जिसके दोरा एक वर्ग दूसरे वर्ग का दमन करता है एगलिंस के अनुसार क्या पर जो एक वर्ग दूसरे वर्ग का दमन करता है हर युग में सरकार का लक्षे ये रहा कि वे दीन हीन लोगों को सताए इस वर्ग का कल्यार तब तक संभब नहीं जब तक कि सशक्त किरांती के दौरा राज सत्ता पर कबज़ा नहीं कर लेता राज सत्ता को हत्याए बिना उसका उधार नहीं होगा ये एक थोड़ शसक्त सच्चाई है क्या है पैंट से एक सच्चाई है नेक्स पॉइंट इस राज्य एक वर्ग द्वारा दूसरे वर्ग को दबाने का साधन है माक्षवादियों ने राज्य को एक वर्ग ये संगठन माना है माना है और उनके अनुसार हर यूग में राज्य नीती शक्ति उन लोगों के हाथ में रहती दही जिनका उत्पादन के साधनों पर अधिकार रहा दास तथा पृथा वाले यूग में सोतंतता लोग राज सक्ता का उप्योग करते थे समाने वात्ती यूग में जमीदार और वयापारी शाशक थे तथा पूंजी वादी राज्यों में पूंजी पत्यों की प्रिभूता पाई जाती है ये वर्ग के केवल अपने हीतों से प्रेरित होकर ही कार्य करते हैं समाज एक छोटा सा वर्ग अधिकांश लोगों को जोड़ जवर्दस्ती या बल प्रियोग के द्वारा अपने अधिन रखता है यही कारण की असमज वादी राज्यों का स्वरूप दमनकारी रहा है और माक्स वादियों का कहना है कि सरकार का स्वरूप कुछ भी हो सकता है गुलाम पर्था के यूग में निरुकुन शाषन पिढ़ानी भी विद्मान थी और एथनेस जैसे कुछ नगरोंक में कुलेन तंत्र या गण तंत्र शाषन भी विद्मान था इसी पिरकार समंतवादी यूग में राज तंत्र और अभिजार तंत्र भी दोनों तरह की सरकारे पिढ़ चाली थी अधुनिक पुझिवादी देशों में सरकारों के विविद रूप देखने को मिलते हैं कुछ देशों में राज तंत्र विद्मान हैं कहीं फासिस्ट सरकारे कायम हैं और इंग्लेंड और अमरीका जैसे कुछ देशों में फिरतिनीदी संस्ताय पाई जाती हैं सरकार का स्वरू कुछ भी हो परंतु ये निश्चित है कि शाशक वर्ग केवल यही कानून बनाएगा जो उसके हितों की रक्षा करें पूजी वादी देशों में जो लोकतंत्र पाया जाता है वे दिखावती हैं वे केवल धनियों के लिए जिनकी संख्या बहुत थोड़ी है और माक्सवादी के अनुसार तथा कि लोकतंत्रिय सरकारें भी केवल हिंजा और दमन पर आधारित हैं समाज का धनी वर्ग सर्वसधान लोगों को बल प्रियोग के रूप में अपने अधीन रखता है क्या है फेहन माक्सवादियोंने राज़े को एक वर्गी संगठन माना है और उनके अनुसार हर यूग में राजनीती शक्ती का उन लोगों के हातों में रही जिनका उतपादन जमीदार और वयपारी शाशकते कि लोग के सकता का उपयोग करते थे कौन लोग जो समानते यूग अपने जमीदारों और वयापारी के शाशक ते और पूझी वादी राज्यों की पूझी पत्यों की पुर्भुता पाई जाती हैं ये वर्ग केवल अपने हीतों से प्रेरी थोकर ही कार्य करते हैं और समाज का एक छोटा सा वर्ग अधिकांश लोगों को जरूर जबदस्ति या बल प्रियोग के द्वारा अपने अधिन रखता है समाज का एक छोटा सा वर्ग अधिकांश लोगों को जरूर जबदस्ति या बल का प्रियोग के द्वारा अपने अधिन रखता है और यही कारण है कि असमाजवादी राज्यों का स्वरूप दमनकारी रहा यही कारण है और माक्सवादियों को कहना है कि सरकार का स्वरूप कुछ भी हो सकता है गुलाम पर्था के यूग में निरुक्ष शाचन प्रिणानी भी विदमानती एंधेंस जैसे कुछ नगरों के में कुलेन, तंत्रिया, गर्तन, शाचन भी विदमानता इसी पिरकार समनतवादी में राज्तन और अभीजान दोनों तरह की सरकारे पिरचालित थी और वे केवल धनियों के लिए ही जिनकी संक्या बहुत थोड़ी है और माक्सवादियों के अनुसार लोग तंत्य सरकारे भी केवल हिंसा और दमन पर अधारी थें समाज का धनी वर्ग सर्व सदारन लोगों को बल पिरियोग के द्वारा अपने अधीन रखता है ससंत्र क्रांती के बिन वर्तमान वर्ष्था में परिवतन नहीं लाया जा सकता सदारता माक्सवादियों के सुझाव सास सांत्र क्रांती की और एक ही है माक्सवादियों के अनुसार शमिक को मान कर चलना चाहिए कि वर्तमान वर्ष्था में के समाज से के बिना संभाब नहीं है और उन्होंने उधारवादियों को इस बहकावे में नहीं आना चाहिए कि वर्तमान लोकतंतिय संस्थाओं के द्वारा समाजवाद आ सकेगा लेलिन के शब्दों में पूंजिवादी पूतेली संस्थाओं के द्वारा प्रागती संबब नहीं है संसर लोगों को बहकावे में रखने के अलावा और कोई कारे नहीं करती इसलिए शमिकों को चाहिए कि वे किरांती के द्वारा राज सस्था को हतियाए ताकि नौकरशाही सेहना और पुलिस के उपर उनका अधिपरती स्थापित हो सके सदानाता माक्सवादियों का सुजाब क्या है पर सुजाब सासतन किरांती की और हो और माक्सवादियों के अनुसा समेश शमिकों का मान कर चलना चाहिए कि वर्तमान में पूंजी को वाद को समाप्त किये बिना उसका कल्यार संभब नहीं है और उन्होंनों उधारवादियों को सुधार और उधारवादियों के इस बहकावे में नहीं आना चाहिए कि वे वर्तमान और लोगतांती संस्थाओं के द्वारा समाज वाद आ सके और लेनिन के शब्दों में पूंजी वादी पिदिनी संताओं के द्वारा प्रागिती संभग नहीं है और संसत के लोगों को बहकावे में रखने के अलावा और कोई कारें नहीं करती इसलिए शमिकों को चाहिए कि विक्रांती द्वारा राज सत्ता को हत्यार ताकि नौकर्शाहि सेना और पुलिस के उपर उनका अधित्य थापित हो सके Next point is मजदूरों की तानशाहि के दोरान राजनीती का स्वरूप कालमाक्स और एगलिन्स के विस्तार में इन बातों का उलेग नहीं किया कि मजदूरों की तानशाही के दुरान राजनीती का क्या स्वरूप होगा कालमाक्स और एगलिन्स के विस्तार में इन बातों का उलेग नहीं है कि मजदूरों की तानशाही के दुरान राजनीती का क्या स्वरूप होगा परन्तु रूस चीन या अन्य समाजवादी देशों में जो कुछ हुआ ता था लेलिन सत लेलिन इन सम्मंद में जो कुछ लिखा है उसके अधार पर हम इस परड़ाम पर पहुंचते हैं कि क्रानती के बाद समोची राजनीती शमीकों के हाथ में आजा जाती है और माक्सवादियों का कहना है कि पूंजी वादी असानी से हार सुइकार नहीं करेगा इसलिए सरकार हर संभग उपाय द्वारत प्रितिक्या वादी तत्रों का दमन करेगी लेनिन के शब्दों और लेनिन जो कुछ हुआ तथा लेनिन और संस्तानी इस समझ में जो कुछ लिखा है उसके अधार पर हम इस परड़ाम पर पहुंचते हैं कि क्रानती के बाद समोची राजनीती सत्ता समीकों के हाथ में आ जाती है और माक्स वादी का कहना है कि पूंजी वादी असानी से हार नहीं सुई कार करेगा इसलिए सरकार हर संभव उपाय द्वारब प्रिति की रियावादी तत्वों का दमन करेगी लेनिंग के शब्दों में सेना अजवरस्ता और शिक्षा संस्थाओं और स्प्रिशाशन इन सभी के द्वारब प्रिति के रियावादी शक्तियों के विरिफ लड़ाई छोड़नी बढ़ेगी परस्ट पाइंडर जहां तक सेना वाद पुलिस का परशन है उनमें केवल विवयक्ति ही रखे जाएंगे जिनके माकसवादी वरस्ता में पून निष्टा होगी और समाजवादी राज्ये में भी हिंसा और दमन के आविशक्ता पड़ेगी परंतु अब उसका रूप बदल जाएगा पूजी वादी वरस्ता में सेना का उप्योग उन लोगों का दमन के लिए किया जाता है जो समाजवाद के लिए लड़ रहे हूँ परंतु समाजवादी वरस्ता में उसका उप्योग पूजी वत्तियों और उनके दलालों के विदाश के लिए किया जाएगा ताकि समाज में वैप्त शोशा के विभीम सत्रे संसा का अंतु हो सके पुलिस का परशन है कि उनमें केवल बेव्यक्ती ही रखे जाएंगी जिनका माक्सवादी वरस्ता में पूर्मिष्टा होगी और समाजवादी राज्ये में भी हिंशा और दमन की आवशकता रहेगी पर अब उसका रूप बदल जाएगा और पूर्जिवादी वैस्ता में में सेहना का उप्योग उन लोगों के दमन के लिए किया जाएगा क्या जाता है जो समाजवादी के लिए लड़ रहे हो परन्तों समाजवादी वैस्ता में उसका उप्योग पूर्जिपतियों और उ आर्थिक छेत्रमस सरकार का प्रिथम कारी ये होगा कि बिजली रेल बैंक और बड़े-बड़े कलकार खानों को वे अपने हाथ में ले ले बड़े-बड़े क्रीशी फार्मों का भी राश्टी करन कर दिया जाएगा परंतु छोटे-छोटे खेत किसानों के प्रांग किसानो के पास बने रहेंगे आर्थिक आयोजन के द्वारा उत्पादन में विरिद्दी की जाएगी और शमिक जब अपनी शक्ति और अंदोलन में ना लगाकर देश की संपदा को पढ़ाने में लगाएंगे प्रितिय व्यक्ति के लिए मेहनत करना जरूरी होगा और उसे उन और योगिताबा काम के अनुसार परिक्षि में मिलेगा यहां यह उलेखनी है कि सोवियक रूस का पहला देश है जहां नागरिगों को काम पाने का अधिकार कानुनी अधार पर प्रिदान किया जाएगा किया गया चीनी जन गर्णाज्य में भी ये अधिकार लोगों को कानूनी अधार पर दिया गया है परिश्य में मिलेगा और यहां यह उलेकनी हैं कि सोवियत रूस का पहला ऐसा देश है जहानागरिकों को काम पाने का अधिकार कानूनी अधार पर प्रदान किया गया, चीनी जंगर राज्ये में ये भी अधिकार लोगों को कानूनी अधार पर दे दिया गया माक्सवादी समाज की वर्गी सरचना पर प्रकाश डालता है और इस बात पर बल देता है कि राज्ये की संस्ता पर उस समाजिक वर्ग का नियता होता है जिसके हातों में उत्पादन और वित्रन के साधन कैंडरित है और माक्सवादी ने सर्वहारा वर्ग के शोशड के चरस्थाई नहीं माना उनका कहना है कि पूंजी वादकन विनाश अनिवारे हो माक्सवादी ये किरानती का पैगाम है पैगाम है और माक्सवादी ने उन विदियों का विस्तार से विशलेशर किया है जिने अपना का गुजुर्व आबार्ग का अंत किया जा सकता है अथा माक्सवादी राजनीती के अंतरगत वर्ग शंगर्ष किरानती के सिध्धान्त और शमिक की तानशाही पर बहुत महत्पूर इस्थान है इन तीनों परशंग्षित रूप से विचार करें अब हम पढ़ेंगे वर्ग पाइंट इस वर्ग शंगर्ष आप लोग को मेरी इडिय पसंद आये तो मेरी वीडियो को लाइक स्वादी मिंप्र एक और बेल इक उन को प्रेस करें अने वे वीडियो की नॉंटिप्रेशन उप लोग के पास सब सब पहले मुकी पहुंचेगी ठैंक्स आप व्वाचिंग माई वूड्य